नमस्कार आप देख रहे हैं सीधी बात मैं हूँ राहूल कमल क्रिकेट की दुनिया में मैच फिक्सिंग की बात तो पिछले देड़ दशक से हो रही है लेकिन पहली दफा पुलीस क्रिकेटर्स को रंगे हाथ पकड़ने में काम्याब रही है और ये काम किया है दिली पुलीस के कमिशनर नीरज कुमार ने जो आज सीधी बात कारेकर में मेरे खास महमान स्वागत है आपका क्रिकेटर्स के जो वकील हैं वो कह रहे हैं कि दिली पुलीस के दावेग खोकले है और कोई भी दिल्ली पुलीस के पास सर सबूत ऐसा नहीं है जो कि सीधे सीधे प्लेयर्स को जोड़े बुकीस के साथ शिशान्त के वकील ने मुझे बताया कि तोलिया तो कोई भी खिलारी बदल सकता है इसमें फिक्सिंग कहां से हो देखिए आज तक कोई ऐसा वकील आपको नहीं मिला होगा जिसने कहा होगा कि उसका मुवक्किल दोशी है ये वकील का काम है ये कहना कि मेरा क्लाइन्ट, मेरा मुवक्किल इनुसेंट है और निर्दोश है तो कोई भी यकीन नहीं करेगा और जहां तक तौलिया वदलने की बात है ये सिर्फ एक isolation में ये बात नहीं है इसको अगर आप उस context में देखें जो हमारे पास जो intercepts हैं और जो हमने वीडियो footage आपको अपने press conference में दिखाया था उस context में ये relevant हो जाता है नहीं क्योंकि एक और खेलाडी के वखील ने कहा कि बात तो हुई थी 14 रन देने की रन तो गए केवल तेरा ये दिखाते हैं कि जो पुलीस बाते कर रही है वो सची नहीं है जबकि हुआ ही नहीं है इसा कुछ 14 रन तो दिया ही नहीं मेरे बोलर में वो बिल्कुल ठीक फर्मा रहे हैं लेकिन जब बुकी बुकी बैट करते हैं तो वो थोड़ा कुशन रखते हैं तो कि ये गैरेंटी नहीं होती है कि वो आर्मी 14 रन बनाएगा कि 15 रन बनाएगा एक और ओवर की बात आप कर सकते हैं जिसमें कि 14 रन की प्रॉमिस हुई थी अंकित चवान ने की थी और उसने 15 रन दिये तो इसका ये मतलब थोड़ी है कि हमारा केस गलत है तो हमारे पास सबूत है और अगर हमने इतने बड़े खिलाडियों पर हाथ रखा है सोच समझ कर उसकी कानूनी दाव पेज को जानते हुए रखा है और हम उसको कोर्ट के साम डिसाइड करेगी कि ये उचित सबूत है या नहीं है इसी को लेकर तो सवाल उठा कुछ वकीलों ने कहा कि पुलीस ने जो प्रेस कांफरेंस की क्लिप्स चला के दिखाई ट्रांस्किप्स पड़कर सुना ये नहीं करना चाहिए तो मीडिया ट्राइल हो रहा है ये तो कि पुलीस को अपना केस रखना चाहिए तैंसा अब ने की क्योंकि कोई विश्वास नहीं करता हमारी बात पर कोई विश्वास नहीं करता और देखिए इस केस करने के पीछे एक ये भी मकसद था कि लोग जाने कि वो अगर कोई मैच देखने जाते हैं तो उनके मन में ये बात होती है कि सब चीज फैर हो रहा है और जबकि फैर होता नहीं है तो दर्शक को पता होना चाहिए कि हो सकता है कि जो चीज वो फैर समझ कर देखने जा है वो फैर ना हो आपने तमाम सर्टोरियों को गिरफतार किया खिलाडियों से आपके अफसरों की पूछता चल रही है आप खुद तहकीकात की निगरानी कर रहे हैं क्या निकल के आ रहा है क्या तस्वीर उबर रही है आपके हिसाब से क्या ये एक आईसोलेटिड वाकिया था यही तीन खिलाड़ी थे आपको लगता है कि क्रिकिट में बेटिंग का जो पूरा माजरा है इससे बहुत बढ़ा है कि मैंने पहले भी कहा है बेटिंग तो वाइड स्प्रेड हैं बेटिंग का तो कोई इंतहा नहीं है कि कि क्रोड़ो रुपे की बेटिंग होती है या spot fix करते हैं उनकी संख्या थोड़ी कम है compared to the overall number of bookies और ये वो लोग हैं जो अपने directions बाहर बैठे हुए लोगों से लेते हैं और उसी के अनुसार वो बेटिंग करते हैं पैसा लगाते हैं और करोडो बनाते हैं जिस over के अपने बात की जिसमें सिर्फ 13 रन बने थे उस over में एक bookie ने हमारे पास सबूत है धाई करोड रुपे कमाया है एक bookie में तो और उस information पर उस bookie के information पर जितने लोगों ने पैसे लगाया होंगे जो उसके syndicate के members होंगे आप अंदाजा लगाई कितना पैसा उन लोगों ने कमाया होंगे आपने कहा कि calls बाहर बैठे अंडर वर् आपको कैसे इतना यकीन है कि अंडर वर्ल के ही लोग है हमारे पास सब्सक्राइब कि हमारे और यह नोगे है यह को बता दे एसा को हमारा हम यह लुद आप लाइज टुशेर ऑलसे डिटेल्स विद यू तो यह जो पूछता चल रहे ही खिलाडियों से क्या इन्होंने अप है कि यह है कि हमने ऐसा कुछ किया ही नहीं लेकि इतना ऑफब वेल्मिंग एविडंस है कि उनके पास कोई चारा ही नहीं पड़ेगा आप कहरें कि वह जब पुछता छोरी कबूल कर चुके थी तीनों के तीनों इस पूरे fixing racket में involved है क्या ये संभव नहीं कि इन तीम खिलाडियों के अलावा बाकी cricket teams में भी और खिलाडी हैं जो की bookies के साथ बाचीत कर रहे थे मैंने कब कहा कि नहीं हो सकते मैंने कभी नहीं कहा मैंने press conference में भी कहा कि इस investigation में अभी तक सिर्फ एक team के team खिलाड़ी सामने आएं जैसे जैसे investigation आगे बढ़ेगा हो सकता है कि और teams की सामने आएं और teams के अंद्र खिलाड़ी सामने आएं हो सकता है spot fixing ना होके match fixing की कोई बात सामने आएं लेकिन यह सब अभी हमारे जो investigation है वो अभी उसकी शुरुवात है एक एहम मुकाम पर हम पहुंच चुके हैं वो है गिरफतारियां अब उनसे interrogation चल रहा है उससे बाते आएंगी उस बातों को corporate करेंगे और लोगों को trace करेंगे और लो मैं नहीं जानता ना हमारे investigator जानते हैं कि हम कहां तक पहुंच सकते हैं पर पिछली दफ़ा हमने देखा था जब जब और आप खुद involved रहे हैं पिछले match fixing cases में जब भी fixing की कोई बात होती है मैं involved नहीं था रहे हैं लेकिन जब भी match fixing की बात होती है तो सिर्फ और सिर्फ वो खिलाडी जिसका नाम आता है उसके खिलाफ तो कारवाई हो जाती है कुछ साल के लिए उसको हाशे पर रख रख दिया था लेकिन बाद में back to normal सारा मामला हो जाता है सब भूल जाते हैं तो यह जो पूरा रैकेट है कभी भी उसके जड़ तक पहुचने की कोशिश नहीं की जाते हैं लेकिए मैं यहाँ पर एक आपको क्लैजिफिकेशन देना चाहूंगा कि पहले दो बाते हुई हैं एक तो हैंसी क्रोणिय के मामले में एक केस दर्जिवा था दूसरी हैंसी को यह काम सौपा कि आप इसकी इंक्वारी कीजिए उस इंक्वारी में जो में आदमी था इमके गुपता उसको पिशोरी करपा कहिए या इत्तफाक कहिए जो कहिए उसको मैंने ट्रेस किया मैंने पकड़ा और मैंने पकड़कर जो इन्वेस्टिगेटिंग टीम थी उसको ह खाचित भी कीई तो जो सी बि आई ने काम किया, वो एक इन्कौारी थी, इन्विस्टिकेशन, फॉर्मल इन्विस्टिकेशन नहीं था, कोई कیस दज नहीं हुआ था में के गुपता ने जिज जिस प्लेयर्स को बुलाया लिए उनको बुलाया गया हर एक प्लेयर को बुलाके उसे पुश्टाश की गई और उस इंकौारी में जिन लोगों के नाम हम लोगों निशित तौर से कह सकते हैं कि ये लोग complètement ये वो हमने सरकार को बताया, इसके बेसिस पर कुछ क्रिकेटर्स को लाइफ बैन किया गया, लेकिन वो कोर्ट के सामने मामला नहीं गया, कोई केस दर्ज नहीं हुआ, आज तक ने सर्टोरियों पर एक बड़ा श्टिंग ऑपरेशन किया, उन्होंने तफसील से बताया कि इस तर तक पहुँचने की, इसको रोखने की रुखती नहीं है, क्या आप एक पुलिस ओफिसर हैं, क्या आपको लगता है कि बेटिंग पर काबू पाया जा सकता है, या इसे अब लीगलाइस कर दना चाहिए, ये देखिए, मैं अपना व्यक्तिकत विचार आपको नहीं बताना च पर ये एक एहम सवाल है, क्योंकि कई लोग कहते हैं, कि आप जितनी मर्जी कोशिश कर लीजे, मैच फिक्सिंग पे, स्पॉट फिक्सिंग पे तो काबू पाना चाहिए, लेकिन यूके में लीगल है, आप जाके बेट लगा सकते हैं, इसमें कुछ छिपाने वाली बात नह हैं, और इतनी फिक्सिंग, इतनी बेटिंग हो रही है, कि इसको रोख नहीं सकते, आप चलिए, मैं एक सेकंड के लिए, अगर आप कमिशनर ना होते, एक लाइनफोर्स्मेंट आफिसर होते हैं, आप इस केस को इतने साल से ट्रैक करें, आपकी क्या राय होती हैं, लेकि ऐ लोटरी हंडेड परसंट बोगस होता है, और उस पर हमने बकायदा रिस सर्च करके एक बुक्लेट बनाया था, और वो सुप्रीम कोर्ट तक बात गई, जो लोटरी ऑपरेटर्स थे, जो अलग-अलग स्टेट गर्मेंट के बिहाफ पर, या उनका नाम लेकर लोटरी चलात परताफार शमनों ने किया था, और यह उन्होंने चैलेंज किया हमारे इंविस्टिगेशन को, बाध सुप्रीम कोट तक गई थी, शुप्रीम कोट में हमारे द्वारा प्रिपेर की गई रिपोर्ट, मिनिस्टी ऑफ होम आफेर्ज ने पेश किया, और उस रिपोर्ट के ब लॉटरीज बैन होगे थी, आज तक लॉटरीज, स्टेट रन लॉटरीज बैन है, अब हम जब ये इनिस्टिकेशन पूरा कर लेंगे, मुझे पूरी उमीद है कि सरकार हमसे एक डिटेल रिपोर्ट मांगेगी, हम उपना पूरा डिटेल रिपोर्ट देंगे, और उसके अगर वो डिसाइड करती है कि इसको लिगलाइज कर देना चाहिए, या लिगलाइज करने में अच्छा है, सरकार को रेवन्यू भी आएगा, तो ये तो सरकार का फैसला होगा, पर आपकी राय भी उसमें एक एहम राय होगी, कि क्या आपके हिसाब से बेटिंग पर काबू पाने की कोशिश की जानी चाहिए, या काबू पाया नहीं जा सकता, इस वज़े से इसो होने दे और मैच फिक्सिंग पर फोकॉस होगा. मैं तो कभी नहीं कईवा कि इसको होने देना चाहिए मैं कभी नहीं कहूंगा कि भी देन को चलनाच कहूं और से बहुत warn कि गलत चीजें होती हैं लोगों के परिवार डूब जाते हैं वोग बैंक्रिप्ट हो जाते हैं उसके साथ साथ उससे जुड़े हुए बड़े सारे कुकर्म होते हैं तो मैं तो बिल्कुर से खिलाफ हूँ और हर पुलिस आफसर से खिलाफ होगा लालच का समाधान क्या है क्योंकि अभी निकल के आ रहा है कि यह जो बुकीज हैं क्रिकेटर्स को लड़कियां सप्लाइ करते थे स्कॉट्स दिलाते थे जब यह तीरों खिलाडी गिरफतार हुए तो उनके साथ लड़कियां थी अब इस सब चीजों का आपके हिसाब से समाधान क्या है क्रिकेट के आप भी बहुत शौकीन है क्या हो सकता है सिल्यूशन इसका देखिए जहां तक लड़कियों का सवाल है यह तो किसी भी प्लेयर की निजी लाइफ से चुड़ा हुआ मसला है तो वो उसके बारे में नहीं कहना चाहूंगा अगर आप लिगलाइज भी कर देंगे बेटिंग तब भी वो चल सकता है लेकिन यह जरूर है कि हम लोग इन्वेस्टिगेशन के बाद एक डेटेल रिपोर्ट सरकार को देंगे सिर्फ लड़किया ही नहीं है ड्रग्स हैं पार्टीज हैं फिक्सिंग है म अब सवाल यह उड़ता है कि अगर क्रिकेट की दुनिया को साफ करना हो आपके हिसाब से क्या किया जाना चाहिए ड्रग्स की बात हमारे इन्वेस्टिगेशन में नहीं पहले आई थी खिलाडी पकड़े गए थे मुंबई पूलिस ने चापे मारे थे लेकिन मेरे को परज करना शिस्टम को प्रिफाई करना जो इस रॉटन एक्जेम को अडेन्टिफाई करना उनको इलिमिनेट करना तो इडिज इन ओंग प्रोसेस और इसके अलावा कोई अडिस्टेटिव कदम उठाये जा सकते हैं सरकारवारा तो क्यों नहीं अच्छा कमिशनर साब यह बताईए कि कुछी हफते पहले दिल्ली में आपको लेके बड़ा गुस्सा था सड़क पर आप यहीं लफ्तर के बाहर विरोध हो रहे थे लोग कह रहे थे कि कमिशनर साब का इस्तिफा होना चाहिए छूटी में भेज दिया जाए तो आपके लिए काफी राहत की बात होगी कि इतना बड़ा केस क्रिकेट की दुनिया में फिक्सिंग का सबसे बड़ा भंड़ा फोड़ा आपने किया है रिटायर होने से पहले बड़ी राहत की सांस ले रहे हुए देखिए मुझे तो आज तक समझ में नहीं आया कि लोग मेरा इस सफ़ा क्यों मांग रहे थे वाकई अगर मान लीजिए एक रेप साउड डिली में हुआ जिसको हम लोगों ने 24 घंटे के अंदर क्रैक कर दिया 22 घंटे के अंदर सारे अक्यूज पकड़ लिये उन पर उनको दस दिन में चार्शीट कर दिया उनके प्रोजेकूशन एविडेंस अब एंड हो रहा है इस महिने के अन तक इसके अलावा जो रेप पुर्वी दिल्ली में हुआ या मालीजे कि किसी का एसीपी ने किसी को तपड़ मार दिया तो उसमें आप मुझे बताइए कि पुलीस कमिश्टर का क्या दोश है यूँकि आप टीम के लीडर थे लग रहा था यह टीम है वो जनता के साथ नहीं जो प्रोटेस्टर आ रहे हैं उनको तमाचा पड़ रहा है उनकी उपर आसुगैस चल रहे हैं उनकी उपर वाटर कैनन हो रहा है और आप उस वक्त पे लग रहा था कि लड़कियों को होता तो हम उस दिन इंडिया गेट पर सुबह से शाम तक इंतजार नहीं करते होते हैं हम जैसी भीड कटी हो रही होती हम लाटी चलाना शुरू कर देते हैं डिल्ली शहर में हर साल छे हजार मुझारेट चे जलूस रैलीज इत्यादी होते हैं कितने रैलीज में और कितने प्रस्टेशन में आपने सुना है कि पुलीस ने फोर्स का इस्तमाल किया है पुलीस फोर्स का इस्तमाल तभी करती है जब कोई और चारा नजर नहीं आता और एक अनलॉफुल असेमली को डिस्पर्स करने की ज़रूत होती है तो यह बिलकुल निरदार बात है अब मेरा ये मानना है कि जो यह मोहिम है यह मोहिम एक मोटिवेटर कैम्पेइन है और यह कैम्पेइन कुछ ऐसे लोगों द्वारा चलाया गया है और ऐसे लोगों की बैकिंग से चलाया गया है जो मेरे द्वारा जब मैं सीवी आई में था उन लोग पकड़े गये थे बड़े पाफुल ल लेकिन यह मुहिम जो है यह मैं पहले प्रिंट पीडिया को भी बात कह चुका हूं यह एक मुहिम था इड़ वोज़ा मोटिवेटेड कैमपेंग पर जनता यह मुहिम नहीं समझती है जनता अंख्ले समझती है और अंख्ले बताते हैं कि क्राइम ग्राफ दिल्ली में लगाता पुलीस के लिए सबसे आसान काम है आप कोई कंप्लेइन लेकर आए आप उसको कुछ बात कहके मां ते टाल दीजीए अरे या तुम भज़ जाओगे तुमको बार बार आना पड़ेगा कोट का चेहरी है यह है वो है कोई लड़की कंप्लेइन लेकर आए तो कहे भाई तो क उसके complaints को आप सुनने लगते हैं और उस सुनने के बाद जिस के जिस मामले में case दर्ज होना चाहिए दर्ज होने लगता है तो crime graph बढ़ता है अब जब crime graph बढ़ड़ा है तो आप लोग इन आखड़ों को देख रहे हैं और जब लोग टाल रहे थे जब police register नहीं कर रहे थी ता हो रहा है कि यह शिकायत करीब करीब निल हो गई है कि मैं थाने गया और मेरा case दर्ज नहीं हुआ है यह बहुत बड़ी बात है मैं परवार नहीं करता है कि जो register crime के figures हैं वो इस तरह चोंचे उठ रहे हैं मैंने बार बार कहा है कि police का सबसे fundamental reform reform number one जिसके जिसमें किसी की जेब से एक पैसा भी खर्च नहीं होगा वो यह है कि police की performance का मापदंड यह आकड़े नहीं होने चाहिए क्योंकि आकड़ों से खिलवार करना बहुत ही असान है पुलीस की performance का मापदंड होना चाहिए cases कितने solve हो रहे हैं कितने लोग पकड़े जा रहे हैं और satisfaction level compliance में क्या है चलिए compliance में satisfaction level और साथ के साथ लड़कियां लड़के जब सड़क पर निकलते हैं वो महफूस feel करते हैं कि सबसे एहम बात यह है बहराल यह दिली पुलीस की बड़ी कामियाबी है और इसके लिए पुरे जो वियोर्स है उनकी तरफ से शाबाश और आपने यह वादा भी किया है कि यह कहानी यहां खतम नहीं होगी आप तहकीकात करते रहेंगे और हो सकता है कि और बड़े खिलाड